Dear students, welcome to Weight Smasher's आज की इस वीडियो में एक्स्प्रेइन करने जा रहा हूँ Condition Coverage Technique Which is again a white box testing technique मतलब white box testing के अंदर जब हम test cases को design करते हैं तो हमारे पास multiple techniques आती हैं कुछ techniques हम already discuss कर चुके हैं लेकिन इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं Condition Coverage Technique और इसको मैं with example आपको बहुत ही बड़ी example से समझाऊँगा ताकि आपके competitive exam, college, university exam कहीं पे भी आपको पूछलें आप easily answer दे सकते हैं तो guys, what about today वीडियो को like करते हैं चैने को subscribe करें अगर अब तक आपने नहीं करो कर भी दिये तो और devices से subscribe करवा सकते हो शेर कर सकते हो तो चलिए स्टार्ट करते है इस उस्टो कवर अल दे कंडिशन कंडिशन कवरेज इस ओल्स नोवन अस प्रेडिकेट कवरेज इन विच इच आफ दा बूलियन एक्सप्रेशन हैव विन एवैलूएटे तो बोथ true and false तो मेरे हिसाब से इन दोनों लाइनों को पढ़के आपको exact कहानी जो है वो clear नहीं होगी तो कोई बात नहीं आपको मैं example से ही समझाता हूँ example से ही आपको जो है चीजे clear होगी तो मेरा main motive यह रहता है कि यहर आपको theory जो है वो बाद में बताई जाए पहले आपको concept की clarity दी जाए with example और उसके बाद theory तो आप बनाई लोगे अपने आप तो देखो यहाँ पे सबसे पहले अगर हम बात करें simple सा program लिखा है अब देखो जब हम बात करते हैं conditions की तो जब हम if के अंदर use करते हैं या फिर switch के अंदर हम लोग use करते हैं या फिर while loop के अंदर हम लोग use करते हैं तो जब हम multiple conditions को use करते हैं अपने program में तो हमारा test case इस तरीके से design होना चाहिए कि वो हर condition को evaluate करें चाहे वो true में करें चाहे false में करें लेकिन हर condition को evaluate करना जिरूरी है देखो मैं आपको इस example से समझाता हूँ let's say मेरा test case यहाँ पे है पहले a is equal to 0, b 0, c 0, d 0 ठीक है मैंने यहाँ पे एक test case इस तरीके का बना लिया a, b, c, d की मैंने values ले ली चलिए start करते हैं और आप program यहाँ से start हुआ read a, b, c, यह तो simple line है यहाँ पे आओ, main focus आपका यहाँ पे है if a double equal to 0 मनलब आपका यहाँ से start होगा if a double equal to 0 what is the value of a, 0 तो 0 यहाँ पे बराबर हो गया यानि यह वाली condition क्या होगी आपकी true होगी, true होगी न 0 is equal to 0, yes true जैसे यह true होगी if true, उसके बाद क्या है, और है true के बाद क्या है, और है अब आपको पता है कि और gate जब भी हम use करते है या और operator जब भी हम use करते है अगर उसके left side में true आ गया तो वो right side को check ही नहीं करता, चाहे right side में true आए, answer true आएगा या right side में false आए, तब भी answer true ही आएगा, तो इस case में होगा, क्या, इस test case में जैसी हमने a की value को 0 लिया ये true हो गया, ये वाली condition एक तरह से check ही नहीं होगी, ये condition check ही नहीं होगी, ध्यान से सुनना ही line, ये condition check ही नहीं होगी, और हम लोग क्या कर रहे है condition coverage, तो यानि इसने इस condition को तो cover किया, इस condition को cover नहीं किया, तो जैसी ये true हो गया true होती, print क्या कर देगा, one कर देगा out of the loop चला जाएगा ना तो ये वाली condition check ही, ना ये condition check ही, तो I hope कि सब को clear हो गया होगा, कि अगर मैं a is equal to 0, बाकी तो value जो margin लेलो, a is equal to 0 लेते ही एक तरह से, सिरफ a condition check होगी, तो total अगर मैं बात करूँ, one, two, three four conditions है, तो out of four, only one condition check होई, तो 25% coverage हुआ, आप इस तरीके से इसको calculate कर सकते हो, let's take the another case, let's say a is equal to 1, b is equal to 0, c is equal to 0 and d is equal to 0, मैं ते एक और test case ले लिया, a is equal to 1 आज हो जी, a is equal to 1 one double equal to 0, falls हो गया, यानि यह मेरा condition क्या हो गई, falls हो गई, falls और, अब यह दूसरी पर जाएगा क्योंकि और के case में अगर एक मेरा falls हो जाता है तो अगर दूसरा true हो गया तो overall true हो गया, अगर दूसरा false हो गया, तो overall result क्या हो गया, falls हो यानि दूसरे पे जाएगा तो पहली condition चेक की A की value 1 is equal to 0 false और और के अंदर गए B की value क्या है 0 0 is double equal to 0 क्या हो गया true हो गया यानि false or true answer क्या आगया true तो print कर देगा 1 और out of the loop चला जाएगा इस पे जाएगा निए else part पे जाएगा निए but at least पहले से आप better हो गए आपने ये condition भी check कर ली और ये condition भी check कर ली दो conditions आपकी इस if के अंदर जो दो conditions थी दोनों की दोनों check हो गई यानि इस if का तो 100% coverage कर दिया लेकिन overall बात करें तो आपने ये check किया ये check किया बट ये अभी check नहीं हुई यानि 50% out of 4 conditions out of 4 conditions दो condition आपने चेक कर ली 50% coverage कर ली let's take the another case let's say a is equal to 1 b is equal to 1 c is equal to 0 d is equal to 0 अब देखो जी a is equal to 1 1 is double equal to 0 क्या होगा false होगा कोई बात नहीं answer से हम नहीं कोई लेना देना नहीं हमने ये देखना है कि condition cover हुई या नहीं yes, false होगा condition cover next जाएगा, और जाएगा और पर देखेगा कि next क्या बना 1, 1 is double equal to 0 यहाँ पे भी क्या है 1 1 is double equal to 0, false यानि ये दोनों condition चेक हो गई और false और false क्या होता है answer false होता है तो यानि दोनों condition चेक होई answer क्या है, false आया जैसी false आएगा ये else part में गया else part के अंदर c की value चेक करेगा 0, 0 is double equal to 0 तो ये क्या हो गया आपका true हो गया, true हो गया तो again वही, आपका next क्या है and, अब next क्या है and, अब यहाँ पे भी अगर आप और लिख देते तो ये d वाला चेक नहीं करता I hope कि अब आपको clear हो गया होगा कि condition coverage की हम बात क्या कर रहे है तो यहाँ पे मेरा answer क्या गया एक तरह से let's say यहाँ पे answer क्या गया c is double equal to 0 क्या हो गया ये, true हो गया true हो गया, and पे जाएगा अब and में दोनों चेक करता है true and next भी चेक करेगा यहाँ पे देखो, आप कितनी conditions को cover कर पाई यह भी cover, यह भी cover, यह भी cover, यह भी cover तो overall आपकी सारी की सारी क्या होगी cover हो गई, 100% आपने cover कर लिया सारी conditions को, so this is how you can evaluate the conditions condition coverage technique, ठीक है बाकी की कहानी जो है theory आपको मेरे इसाब से समझागी होगी जो example आपको समझाया, यह कहीं पे भी आप लिखोगे ना, अच्छे से बताओगे definitely आपको full marks पे लेगे, thank you